हिस्ट्री की आज मैं आपको इस पार्टी की हिस्ट्री बताने जा रही हूँ जिस पार्टी को दुनिया की अब सबसे बड़ी पार्टी में से एक माना जाता है। वो पार्टी जो इस वक्त सत्ता में है, वो पार्टी जिसको ऑपोजिशन हिलाने में नाकामयाब नजर आ रहा है, वो पार्टी जिसको एक वक्त पर काफी कुछ सहना पड़ा, बैन होने तक की नौबत आ गई, वो पार्टी है भारतीय जनता पार्टी। तो आइए मैं आपको बताती हूँ कि आखिर भारतीय जनता पार्टी का इतिहास कैसा रहा है। नमस्कार, मैं हूं समीक्षा दीक्षित और आपका स्वागत है SATYODAYA MEDIA में। भारतीय जनता पार्टी ने भी अपनी जिंदगी में काफी ज्यादा उतार चढ़ाव देखे हैं। एक वक्त ऐसा था कि सिर्फ एक वोट की वजह से कहते हैं कि सरकार गिर गई थी और इसी के साथ भारतीय जनता पार्टी ने आ, उनके जो नेता है उन्होंने काफी ज्यादा संघर्ष किया है। एक जनसंघ के साथ जुड़ी है ये पार्टी, इस पार्टी का नाम जनसंघ के साथ जुड़ा है। जिस वक्त महात्मा गांधी की हत्या हुई थी उस वक्त जनसंघ पर बैन लग गया था, जिसके बाद से काफी ज्यादा हंगामा हुआ। राम मंदिर में भारतीय जनता पार्टी के जो बड़े चेहरे हैं उनका काफी ज्यादा बड़ा योगदान, अहम योगदान रहा है। फिर चाहे वो आ, कोई भी रहे हो, फिर चाहे वो आडवाणी रहे हो या कोई भी बड़े नेता आप देख लें, उनका आ, नाम जरूर आता है राम मंदिर से जुड़े किसी भी कोई भी आ, बात हुई हो। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि आगे इस पार्टी की स्थापना कब हुई थी। तो कहा जाता है कि भाजपा का गठन जो है वो 6 अप्रैल 1980 को नई दिल्ली में हुआ था और इसी के साथ नई दिल्ली के कोटला मैदान में कहा जाता है कि भारतीय जनता पार्टी का जो है वो गठन गठन हुआ था और इसी के साथ वहीं से भारतीय जनता पार्टी की नींव रखी गई थी। लेकिन जो भारतीय जनता पार्टी का जो इतिहास है वो जनसंघ से जुड़ा हुआ है। नींव भले ही इसकी 1980 में रखी गई हो पार्टी की नींव, लेकिन जनसंघ से पुराना रिश्ता है भारतीय जनता पार्टी का। और उसके बाद से भारतीय जनता पार्टी में कई नेता आए हैं। सबसे ज्यादा भारतीय जनता पार्टी को जो कहते हैं एक तरीके से लाइमलाइट मिली, वो मिली प्रधानमंत्री मोदी के कार्यकाल में। 2014 में भारतीय जनता पार्टी ने प्रचंड बहुमत से सरकार बनाई, कांग्रेस को पीछे छोड़ दिया, कांग्रेस पर कई सारे सवाल उठे, जनता ने कांग्रेस को दरकिनार कर दिया और प्रधानमंत्री मोदी को एक उनका जो गुजरात मॉडल जो उन्होंने सामने रखा था, उन्होंने जनता से वादे किए थे, राम मंदिर हो चाहे कोई भी हो, जिसके चलते जनता की वो पहली पसंद बने और 2014 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार 10 साल के बाद कहते हैं आई। और इसके बाद 2019 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी और अभी फिर से 2024 में लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं और जिसमें कहा जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी फिर से पूर्ण बहुमत के साथ वापसी कर सकती है। तो एक वक्त ऐसा था जब ये सिर्फ एक वोट की वजह से सरकार गिर गई थी और आज वो वक्त है कि पूर्ण बहुमत से सरकार है भारतीय जनता पार्टी की, ना सिर्फ आ, केंद्र में बल्कि राज्यों में भी, कई राज्यों में भी BJP पूरी तरह से काबिज है। चाहे आप उत्तर प्रदेश देख लें, मध्य प्रदेश देख लें, और अब तो राजस्थान में भी कांग्रेस की बनी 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 बनाई सरकार गिर गई है। तो इलेक्शन नज़दीक है, 2024 में इलेक्शन की तारीखों का ऐलान भी जल्द ही होने वाला है। और आप BJP को लेकर क्या सोचते हैं या फिर कांग्रेस को लेकर क्या सोचते हैं, हमको कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही ऐसे और भी वीडियोस हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और इसी के साथ चाहे सिनेमा, स्पोर्ट्स और पॉलिटिक्स से रिलेटेड ऐसे और भी वीडियोस लेके आते रहेंगे। तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नमस्कार।